नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका इस YouTube चैनल पे। नई गाइडलाइन के तहत नहीं मिल रहे केंद्र 11 पालियों में करानी होगी परीक्षा। अब आपको पता है कि paperleak होने के बाद utterpradesh सरकार द्वारा नई नीति बनाई गई है, नए नियम बनाए गए हैं, जिसमें किस प्रकार के कॉलेजेस में सेंटर बनना है उसकी पूरी गाइडलाइन जारी हो चुकी है और वो मैं वीडियो भी बना चुका हूँ। अब उसी गाइडलाइन के तहत इस बार सेंटर्स नहीं मिल रहे हैं, तो पहले पूरी खबर पढ़ते हैं फिर बात होगी। तो दोबारा होने वाली policebharti परीक्षा को लेकर नई समस्या खड़ी हो गई है। नए मानक के अनुसार पर्याप्त संख्या में परीक्षा केंद्र ही नहीं मिल पा रहे हैं। यहाँ सिर्फ चौवन केंद्र ही मिल पाए हैं, जबकि विगत दिनों हुई परीक्षा जिले के 126 केंद्रों पर हुई थी। यही स्थिति रही तो जिले में policebharti के लिए 11 पालियों में परीक्षा करानी पड़ेगी। policebharti परीक्षा 17 और 18 फरवरी को कुल 4 पालियों में हुई थी। हर पाली में कुल 126 केंद्रों पर उनहत्तर हज़ार सात सौ चौवालीस अभ्यर्थी पंजीकृत थे। इस तरह से जिले में कुल लगभग सत्ताईस लाख आठ सौ बच्चे लगभग परीक्षार्थी पंजीकृत थे। माफ करिएगा, दो लाख अठहत्तर हज़ार। paperleak होने की वजह से वह परीक्षा निरस्त कर दी गई थी। अब उसे दोबारा कराने की कवायद शुरू हो गई है। इसी के तहत भर्ती संस्था की ओर से जिलेवार परीक्षा केंद्रों की सूची मांगी गई है, पर नई गाइडलाइन के अनुसार केंद्र ही नहीं मिल पा रहे हैं। जिला प्रशासन की ओर से अभी इक्यावन शिक्षण संस्थानों की सूची भेजी गई है, जिनमें एक पारी में उन्नीस हज़ार छः सौ चौवालीस अभ्यर्थी परीक्षा दे सकते हैं। <clears throat> इनके अलावा बृहस्पतिवार को M N I T professor Rajendra Singh Rajju Bhaiya विश्वविद्यालय तथा utterpradesh राजर्षि टंडन मुक्त विद्यालय ने भी परीक्षा कराने की सहमति दे दी। इन केंद्रों पर क्रमशः चौदह सौ, छः सौ और पाँच सौ अभ्यर्थी परीक्षा में बैठ सकेंगे। इस तरह एक पाली में करीब बाईस हज़ार दो सौ चौवालीस अभ्यर्थी परीक्षा में शामिल हो सकेंगे। जिला प्रशासन इलाहाबाद विश्वविद्यालय के भी संपर्क में है, वहां से सहमति मिल जाती है तो भी एक पाली में अधिकतम पच्चीस हज़ार अभ्यर्थी परीक्षा दे सकेंगे। इस तरह से सत्ताईस हज़ार आठ सौ दो लाख अठहत्तर हज़ार नौ सौ छिहत्तर अभ्यर्थियों के लिए चार के बजाय ग्यारह पालियों में परीक्षा आयोजित करनी होगी। अब देखिए, आप सब, आप सभी लोग एकदम एक्टिव हैं सब खबरों को लेकर, और आपको गाइडलाइन के बारे में पता है कि केवल जो राजकीय हैं, जो एडेड हैं और जो ब्लैक लिस्टेड नहीं हैं, सिर्फ उन्हीं प्रकार के विद्यालयों में इस बार सेंटर बनाए जाएंगे। हालांकि सरकार और विभाग दोनों चाहते हैं कि जो आपके डिग्री कॉलेज हैं वहाँ पर भी कुछ सेंटर बनाए जाएं ताकि ये जो परीक्षा है कराई जा सके। ग्यारह पालियों में यदि अगर पेपर कराना पड़ गया तो वहाँ पर व्यवस्थाओं का मैनेजमेंट थोड़ा सा कठिन हो जाएगा। तो ग्यारह पाली कोई छोटी मोटी बात नहीं है। एक दिन में ज़्यादा से ज़्यादा आप तीन पाली करा सकते हैं, तो मतलब आपको करीब करीब चार दिन चाहिए होंगे एक परीक्षा कराने के लिए। अभ्यर्थियों की संख्या बहुत ज़्यादा है, तो विभाग को, सरकार को कुछ तो सोचना पड़ेगा।
क्योंकि इतनी बड़ी परीक्षा में इतने अभ्यर्थियों के साथ इतने दिन तक परीक्षा कराना थोड़ा सा कठिन काम है। अब देखने वाली बात यह होगी कि क्या नई नीति बनाई जाती है और किन विद्यालयों को इसमें चुना जाता है, क्योंकि सरकार के लिए बहुत बड़ी चुनौती है। इतनी किरकिरी होने के बाद चाहे केंद्र हो चाहे राज्य हो, हर प्रकार के पेपर में कहीं ना कहीं कोई ना कोई गड़बड़ पाई गई है। अब सरकार अगले चुनाव में जाने से पहले अपनी छवि को बिल्कुल बदलना चाहेगी और इसके लिए चाहे पेपर कितनी भी पालियों में हो और चाहे कितनी भी व्यवस्था करनी पड़े, लेकिन सरकार इससे इस बार पीछे हटने वाली नहीं है। अब देखने वाली बात है कि क्या नए नियम और बनते हैं, कौन-कौन से नए सेंटर बनाए जाते हैं, कितनी पालियों में पेपर कराया जाता है और क्या वाकई पेपर सही से हो पाएगा। इन सभी खबरों के साथ दोबारा फिर मिलेंगे। जैसे ही कोई अपडेट आएगी तो चैनल को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने मित्रों तक शेयर कर दीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिएगा। धन्यवाद।